C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय चौदह, प्रायोगिक ज्यामिति, पृष्ठ तीन सौ, चौदह दशमलव चार, Lamb Rekhayein. आप जानते हैं कि दो रेखाएँ या किरणें या Rekhakhand परस्पर लंब यानी परपेंडिकुलर कही जाती हैं जब वे इस प्रकार प्रतिच्छेद करती हैं कि उनके बीच के कोण समकोण हों। संलग्न आकृति में L और M परस्पर लंब हैं। एक फुलस्केप यानी फुलस्कैप कागज़ या आपकी अभ्यास पुस्तिका के कोने दर्शाते हैं कि दो रेखाएँ परस्पर समकोणों पर हैं। पृष्ठ 301 इन्हें कीजिए। आप अपने आसपास और कहाँ Lamb Rekhayein देखते हैं? एक कागज़ का पृष्ठ लीजिए और उसे बीच में से मोड़िए तथा मोड़ का निशान यानी क्रीज बनाइए। इसी कागज़ को बीच में से अन्य दिशा में मोड़िए, मोड़ का निशान बनाइए और कागज़ को खोल लीजिए। दोनों मोड़ के निशान एक दूसरे पर परस्पर लंब हैं। चौदह दशमलव चार दशमलव एक। एक दी हुई रेखा पर स्थित एक बिंदु से होकर लंब खींचना। एक रेखा L कागज़ पर खींची हुई है और P उस पर स्थित एक बिंदु है। P से होकर गुजरता हुआ L पर लंब खींचना सरल है। हम कागज़ को केवल इस प्रकार मोड़ सकते हैं कि मोड़ के निशान के दोनों ओर वाले L के भाग एक दूसरे को आच्छादित करें। अक्स कागज़ या कोई पारदर्शक कागज़ क्रियाकलाप के लिए अच्छा रहेगा। आइए एक कागज़ लें और उस पर कोई रेखा L खींचें। अब L पर कोई बिंदु P अंकित कर लें। अब कागज़ को इस प्रकार मोड़िए कि L स्वयं पर परावर्तित हो जाए, अर्थात स्वयं पर गिरे। मोड़ के निशान को इस प्रकार समायोजित कीजिए कि वह P से होकर जाए। कागज़ को खोल लीजिए। मोड़ का निशान P से होकर जाता हुआ रेखा L पर लंब है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। आप इसकी जाँच कैसे करेंगे कि यह L पर लंब है? ध्यान दीजिए कि यह P से होकर जाता है।
एक चुनौती। रूलर और सेट स्क्वायर की सहायता से लंब खींचना एक ऐच्छिक क्रियाकलाप। चरण एक। एक रेखा L और एक बिंदु P दिए हुए हैं। ध्यान दीजिए कि P रेखा L पर स्थित है। चरण दो। रूलर के एक किनारे को रेखा L के अनुदिश रखिए। इसे कस कर पकड़े रहिए। ये चरण साथ दी गई आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ 302 चरण तीन। एक सेट स्क्वायर को इस प्रकार रेखा L पर रखिए कि उसका समकोण बनाने वाला एक किनारा रूलर के उस किनारे के अनुदिश रहे जो रेखा L के साथ लगा हुआ है, तथा सेट स्क्वायर का समकोण वाला कोना भी रूलर के स्पर्श में रहे। चरण चार। सेट स्क्वायर को रूलर के अनुदिश तब तक सरकाइए जब तक कि उसका समकोण वाला कोना बिंदु P पर न आ जाए। चरण पाँच। इस स्थिति में सेट स्क्वायर को कस कर पकड़े रहिए। सेट स्क्वायर के समकोण के दूसरे किनारे के अनुदिश Rekhakhand PQ खींचिए। Rekhakhand PQ रेखा L पर लंब है। आप इसको दर्शाने के लिए संकेत इन्वर्टेड T का किस प्रकार प्रयोग करते हैं? बिंदु P पर बने कोण को मापकर इस रचना की जाँच कीजिए। क्या हम रूलर के स्थान पर इस रचना में दूसरे सेट स्क्वायर का प्रयोग कर सकते हैं? इसके बारे में सोचिए। रूलर और प्रकार की विधि। ज्यामिति में लंब डालने की जिस विधि को प्राथमिकता दी जाती है, वह रूलर प्रकार की विधि है। इस रचना को नीचे दिया जा रहा है। चरण एक। एक रेखा L पर बिंदु P दिया हुआ है। चरण दो। P को केंद्र मानकर और एक सुविधाजनक त्रिज्या लेकर एक Chap लगाइए जो रेखा L को दो बिंदुओं A और B पर प्रतिच्छेद करें। चरण तीन। A और B को केंद्र मानकर और AP से अधिक क की त्रिज्या लेकर दो चापों की रचना कीजिए जो परस्पर Q पर काटें। पृष्ठ 303।
चरण चार, PQ को जोड़िए या मिलाइए, तब रेखा PQ ही L पर लंब है। हम इसे रेखा PQ inverted T यानी लंब का चिन्ह L लिखते हैं। संलग्न आकृति में ये दर्शाया गया है। चौदह दशमलव चार दशमलव दो। एक रेखा पर उस बिंदु से होकर लंब जो उस पर स्थित नहीं है। इन्हें कीजिए। कागज मोड़ना। यदि हमें एक रेखा L दी हुई है और एक ऐसा बिंदु P दिया है जो रेखा L पर स्थित नहीं है, तो P से होकर जाते हुए रेखा L पर लंब खींचने के लिए हम पहले जैसा कागज मोड़ने का सरल क्रियाकलाप पुनः कर सकते हैं। एक कागज का पृष्ठ लीजिए, पारदर्शक हो तो अच्छा रहेगा। उस पर एक रेखा L खींचिए और कोई बिंदु P अंकित कीजिए जो L पर स्थित न हो। कागज को इस प्रकार मोड़िए कि मोड़ का निशान P से होकर जाए तथा रेखा L का एक भाग उसके दूसरे भाग पर पड़े। कागज को खोल लीजिए। मोड़ का निशान L पर लंब है और P से होकर जाता है। ये संलग्न आकृति में दर्शाया गया है। रूलर और सेट स्क्वायर की विधि, एक ऐच्छिक क्रियाकलाप। चरण एक, मान लीजिए L एक रेखा है और P उसके बाहर एक बिंदु है। चरण दो, एक सेट स्क्वायर को L पर इस प्रकार रखिए कि उसके समकोण का एक किनारा L के अनुदिश रहे। चरण तीन, सेट स्क्वायर के समकोण के सम्मुख किनारे के अनुदिश एक रूलर को रखिए। ये चरण संलग्न आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ 304। चरण चार, रूलर को कसकर पकड़े रहिए और सेट स्क्वायर को रूलर के अनुदिश तब तक सरकाइए जब तक कि P समकोण बनाने वाले दूसरे किनारे को स्पर्श न करने लगे। चरण पाँच, सेट स्क्वायर के इस किनारे को अनुदिश P से होती हुई रेखा खींचिए जो L को M पर काटती है। अब रेखा PM लंब L है।
रूलर और परकार की विधि। निस्संदेह रूलर और परकार प्रयोग करने की विधि ही एक अच्छी विधि है। चरण एक, रेखा L और एक बिंदु P दिया है जो L पर स्थित नहीं है। चरण दो, P को केंद्र मानकर और एक सुविधाजनक त्रिज्या लेकर एक Chap लगाइए जो रेखा L को दो बिंदुओं A और B पर प्रतिच्छेद करे। चरण तीन, समान त्रिज्या का प्रयोग करके A और B को केंद्र मानकर दो Chap खींचिए जो एक दूसरे को बिंदु P के दूसरी तरफ Q पर प्रतिच्छेद करे। चरण चार, PQ को जोड़िए, तब रेखा PQ ही रेखा L पर वांछित लंब है। ये सभी चरण संलग्न आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ 305। प्रश्नावली चौदह दशमलव चार। एक, एक Rekhakhand AB खींचिए। इस पर कोई बिंदु M अंकित कीजिए। M से होकर Rekhakhand AB पर एक लंब रूलर और परकार द्वारा खींचिए। दो, एक Rekhakhand PQ खींचिए। कोई बिंदु R लीजिए जो Rekhakhand PQ पर न हो। R से होकर Rekhakhand PQ पर एक लंब खींचिए रूलर और सेट स्क्वायर द्वारा। तीन, एक रेखा L खींचिए और उस पर स्थित एक बिंदु X से होकर रेखा L पर एक लंब Rekhakhand XY खींचिए। अब Y से होकर Rekhakhand XY पर एक लंब रूलर और परकार द्वारा खींचिए। चौदह दशमलव चार दशमलव तीन, एक Rekhakhand का लंब समद्विभाजक। इन्हें कीजिए। एक कागज को मोड़िए। मान लीजिए Rekhakhand AB मोड़ का निशान है। कहीं पर स्याही से एक बिंदु X अंकित कीजिए। Rekhakhand AB को दर्पण रेखा यानी मिरर लाइन मानते हुए X का प्रतिबिंब X डैश ज्ञात कीजिए। मान लीजिए Rekhakhand AB और Rekhakhand XX डैश परस्पर O पर प्रतिच्छेद करते हैं। क्या OX बराबर OX डैश है? क्यों?
इसका अर्थ है कि Rekhakhand AB Rekhakhand XX डैश को दो बराबर लंबाइयों के भागों में विभाजित करता है, अर्थात Rekhakhand AB Rekhakhand XX डैश का समद्विभाजक है। यह भी ध्यान दीजिए कि कोण AOX और कोण BOX समकोण हैं। क्यों? अतः रेखा AB Rekhakhand XX डैश का लंब समद्विभाजक है। आकृति में हम Rekhakhand AB का केवल एक हिस्सा ही देखते हैं। दो बिंदुओं को जोड़ने वाले Rekhakhand का लंब समद्विभाजक उनकी सममित अक्ष यानी लाइन ऑफ सिमेट्री भी है। इन्हें कीजिए। पारदर्शक फीता। चरण एक, एक Rekhakhand AB खींचिए। चरण दो, एक आयताकार पारदर्शक फीते की एक पट्टी को Rekhakhand AB के विकर्णतः इस प्रकार रखें कि इसके किनारे बिंदुओं A और B पर रहें, जैसा कि सामने आकृति में दिखाया गया है। पृष्ठ 306। चरण तीन, इसी प्रक्रिया को एक अन्य पट्टी लेकर इस प्रकार दोहराइए कि दूसरी पट्टी विकर्णतः पहली पट्टी को A और B पर काटे। मान लीजिए ये दोनों पट्टियाँ M और N पर भी काटती हैं। चरण चार, M और N को जोड़िए। क्या Rekhakhand MN Rekhakhand AB का समद्विभाजक है? माप कर जाँच कीजिए। क्या यह Rekhakhand AB का लंब समद्विभाजक भी है? Rekhakhand AB का मध्य बिंदु कहाँ है? रूलर और परकार द्वारा रचना। चरण एक, किसी भी लंबाई का एक Rekhakhand AB खींचिए। चरण दो, ए को केंद्र मानकर परकार की सहायता से एक वृत्त खींचिए। आपके वृत्त की त्रिज्या Rekhakhand AB के आधे से अधिक होनी चाहिए। चरण तीन, बी को केंद्र मानकर और चरण दो वाली त्रिज्या को लेकर एक अन्य वृत्त परकार की सहायता से खींचिए। मान लीजिए वह वृत्त पहले वृत्त को बिंदुओं C और D पर प्रतिच्छेद करता है। ये सभी चरण संलग्न आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ 307।
चरण चार। Rekhakhand CD को मिलाइए। यह Rekhakhand AB को O पर प्रतिच्छेद करता है। अपने डिवाइडर का प्रयोग करके जांच कीजिए कि O Rekhakhand AB का मध्य बिंदु है। साथ ही यह भी जांच कीजिए कि कोण COA और कोण COB समकोण हैं। अतः Rekhakhand CD Rekhakhand AB का लंब समद्विभाजक है। उपरोक्त रचना में हमें Rekhakhand CD को निर्धारित करने के लिए दो बिंदुओं C और D की आवश्यकता थी। क्या इनको ज्ञात करने के लिए पूरे वृत्तों को खींचने की आवश्यकता है? क्या यह पर्याप्त नहीं है कि इन बिंदुओं को ज्ञात करने के लिए इन वृत्तों के दो छोटे Chap ही खींच लिए जाएं? वास्तव में व्यावहारिक रूप से हम यही करते हैं। प्रयास कीजिए। रूलर और परकार की रचना के चरण दो में यदि हम त्रिज्या Rekhakhand AB के आधे से कम लें तो क्या होगा? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.